अस्सलाम आज हम बनाएंगे ब्रेड का बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी सा नाश्ता जो कि बहुत ही मज़े का बनेगा। इसके सामने पिज़्ज़ा, बर्गर, सैंडविच, समोसे सब फेल हैं। एक बार ज़रूर try करिएगा। वन टेबल स्पून मैंने पैन के अंदर ऑयल ऐड किया है। अब हमने इसके अंदर वन टेबल स्पून ही मैदा ऐड की है। ऑयल में मैदा को हम अच्छी तरह से भून लेंगे और फ्लेम को हमने रखना है स्लो, हाई फ्लेम पे नहीं भूनना है वरना मैदा जल जाएगी। तो उसको भूनने के बाद हाफ़ मैंने ये प्याज ली थी, इसको फाइनली चॉप करके इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसको भी हम थोड़ी देर इसके साथ में भूनेंगे और भूनने के बाद अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे शिमला मिर्च। शिमला मिर्च मैंने हाफ़ ली है, हाफ़ शिमला मिर्च को भी फाइनली चॉप कर लिया है, इसको भी हम इसके साथ में भून लेंगे। और हमने इसके अंदर अब पानी ऐड करना है। ये मैंने दो टेबल स्पून कितना पानी ऐड कर दिया है ताकि ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, क्योंकि हमने इसके अंदर मैदा ऐड की है तो पानी डालना ज़रूरी है, तो ज़रूर ऐड करिएगा। हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड किया है, one teaspoon red chilli flakes add की है, थोड़ा सा हमने इसके अंदर नमक डाला है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे स्वीट कॉर्न। ये मैंने one tablespoon sweet corn लिए थे, अगर आपके पास है तो डाल दें, नहीं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। अच्छा, ये मैंने एक गाजर ली थी, इसको कद्दूकश कर लिया था और दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, उसको मैंने बॉईल करके उसको भी मैंने ग्रेट कर लिए हैं। अब हम सारी चीज़ों को इसके अंदर ऐड करेंगे और मिक्स कर लेंगे। इस तरह से जब आप snacks को बनाएंगे ना, बहुत ही मज़े का बनेगा। आप बाहर से पिज़्ज़ा बर्गर लाना भूल जाएंगे, इतना टेस्टी बन के तैयार हुआ था। ये बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ में और सारी वेजीज हैं तो बहुत ही हेल्दी भी है। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर try करिएगा। अच्छा, अब हमने इसके अंदर क्वार्टर टी स्पून कितना चाट मसाला ऐड किया है और सारी चाट मसाला डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसको ठंडा करने के लिए साइड पे छोड़ देंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब हमने इसके फीलिंग करनी है, वरना तब तक हमने इसको साइड पे रखना है ठंडा करने के लिए, ठीक है। अब हमने बाउल लिया है, बाउल के अंदर हमने दो टेबल स्पून कितना मैदा ली है। मैदा को के अंदर हमने थोड़ा पानी ऐड करना है और इसका एक लिक्विड बना लेना है, मतलब थोड़ी पतला जैसा बना लेना है पेस्ट इसका। अब मैं इसके अंदर एक पिंच कितना नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। इस तरह से आप बना लें। अब हमने इसको भी साइड में रख देना है। ये लेफ़्ट ओवर ब्रेड थे, ब्रेड बच चुके थे तो मैंने सोचा क्या बनाएं, तो हमने सोचा चलो ये रेसिपी try कर लेते हैं। बहुत ही मज़ेदार सी बनी थी, तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। ये बड़ा मेरे पास गिलास था तो मैंने इस गिलास से इस तरह से इसका शेप राउंड शेप में निकाल लिए हैं ब्रेड, और जो इसकी जो इसके कॉर्नर्स हैं उसके हमने ब्रेड क्रम्स बना लिए। कॉर्नर्स इसके वेस्ट नहीं करना, आप उसके ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। ये देखिएगा, हमने इस तरह से एक ब्रेड का स्लाइस उठाना है और हमने जो आ, ये आलू का जो बैट फिलिंग बनाई है ना, वो हम इसके अंदर रख देंगे और थोड़ा सा दबाते हुए रखें, ठीक है। जितना हमें इसके अंदर ज़रूरत है बस उतनी रखना है, ज़्यादा नहीं भरना है। इस तरह से हमने इसके ऊपर रख ली है अच्छी तरह से। अब हम इसके ऊपर चीज़ ऐड करेंगे।
चीज़ से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाता है और चीज़ी चीज़ी सा इसके अंदर फ्लेवर आता है। तो ये ये देखिए इस तरह से मैंने चीज़ रख ली है, आप भी इसी तरह से रख लें। अब हम इसकी दूसरी स्लाइस लेंगे, इसके ऊपर हम थोड़ा सा टमाटो केचप लगाएंगे। हमने इसके ऊपर टमाटो केचप इस तरह से लगा लेना है। ये देखिएगा मैंने लगा लिया है, आप भी इस तरह से लगा लें। आप अगर मायोनीज़ लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। तो टमाटो केचप लगाने के बाद हम इसके ऊपर रख देंगे और इसको थोड़ा सा दबा लेंगे हाथ से, हल्के हल्के हाथ से आप थोड़ा सा दबा लें, ज़्यादा ज़ोर से नहीं दबाना वरना सब बाहर आ जाएगा इसका। हल्के हल्के हाथों से थोड़ा सा दबा लें इस तरह से, ये देखिएगा, है ना। और सारे ही हमने इसी तरह से बना के तैयार कर लेना है। अब ये जो हमने मैदा का जो लिक्विड बनाया था ना, अब हम इस इसके अंदर ऐड करेंगे इसको अच्छी तरह से, इसमें इसको डिप कर लें। फिर हम इसके ऊपर ब्रेड क्रम्स लगाएंगे और ब्रेड क्रम्स लगाते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि बहुत अच्छे से ब्रेड क्रम्स लगाना है, कोई भी साइड्स वगैरह और खुली नहीं होनी चाहिए, वरना इसकी जो हमने फ्राई करने के टाइम पे कुछ भी बाहर नहीं आना चाहिए, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। अच्छे से आप इसको ब्रेड क्रम्स लगा लें और ब्रेड क्रम्स लगाने के टाइम हल्का हल्का सा इसको दबा लें ताकि अच्छी तरह से ब्रेड क्रम्स के ऊपर कोट हो जाए। इस तरह से आपको सारे तैयार कर लेना है। ये देखिएगा, ये इसी तरह से आपको सारे तैयार कर लेने हैं। अब हमने पैन के अंदर ऑयल गरम करने के लिए रख दिया है। ऑयल गरम हो चुका है। अब हमने सारे पीसेस को इसके अंदर ऐड करना है। मैंने दो पीस इसके अंदर ऐड किए थे और हमने इसको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है, हाई फ्लेम पर नहीं करना है। मीडियम फ्लेम पर ये काफ़ी क्रिस्पी से मज़ेदार से बन के तैयार होते हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा, बच्चों को बड़ों को सबको बहुत पसंद आएगी। बहुत ही टेस्टी से ये बन के तैयार हुए थे। और इस तरह की रेसिपी अगर आपको और चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आके बताइएगा आपको क्या-क्या, किस तरह की रेसिपीज़ पसंद है। और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दिया करें और फैमिली फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी कर लिया करें। और एक ये रेसिपी जब आप बनाएंगे ना तो आप बाहर से पिज़्ज़ा, बर्गर, समोसे, कचौरी खाना भूल जाएंगे। इतने टेस्टी, इतने यम्मी से बने थे और ये टमाटो केचप के साथ बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार से लग रहे थे। तो इसको ज़रूर बनाइएगा। अच्छा देखिए, इस दोनों साइड से हमने इसको कलर आ चुका है, अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। मीडियम फ्लेम पर हमने इनको फ्राई कर लिया है। आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे दिख रहे हैं देखने में और खाने में बहुत ही मज़ेदार से थे। तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब भी कर दिया करें। अल्लाह हाफिज़।